habit forming. Habit हम किसे मानते हैं? साइंटिफिकली हम दो चीज को हैबिट मानते हैं, अगर उस चीज का क्रेविंग हो और दूसरा उस चीज का टॉलरेंस हो। जैसे कि तंबाकू, अगर तंबाकू नहीं मिले तो तंबाकू की लालसा या क्रेविंग रहती है। और दूसरा, पहले दिन एक सिगरेट, फिर कुछ समय बाद दो सिगरेट, फिर तीन सिगरेट, मतलब पहले जो डोज था वो अब उतना असर शरीर के ऊपर नहीं कर रहा है। हमें उतना ही असर करने के लिए उससे ज्यादा डोज चाहिए। दस गुना बीस गुना तक ये डोज बढ़ सकता है। depression की दवाइयों में क्रेविंग या टॉलरेंस जैसे साइड इफेक्ट्स नहीं देखे गए हैं। सो साइंटिफिकली स्पीकिंग depression की दवाइयां habit forming नहीं है। लेकिन अक्सर क्या देखा जाता है कि depression की दवाइयों का कोर्स शुरू होने के डेढ़ या दो महीने में मरीज को काफी फायदा हो जाता है, लेकिन उस समय हमें depression की दवाई का कोर्स खत्म नहीं करना चाहिए। उसका अगर पहली बार depression हुआ है तो उसका कोर्स छः आठ महीने तक चलता है, दूसरी या तीसरी बार depression हुआ है तो उसके हिसाब से डेढ़ साल, दो साल या उससे भी ज्यादा चल सकता है। तो हमें ये depression का कोर्स उसका निर्धारित समय के अनुसार पूर्ण करना चाहिए। लेकिन अक्सर लोग एप्रीहेंसिव हो जाते हैं या फिर अब हम ठीक हो गए, हमें अब दवाई की जरूरत नहीं है, और वो दवाई बंद कर देते हैं, या फिर वो अपने हिसाब से ही कुछ दवाई कम कर देते हैं या कुछ दवाई का डोज कम कर देते हैं। कुछ उस केसेस में एकदम से दवाई बंद होने के बाद कुछ ऐसे सिम्टम्स देखे जाते हैं कि ये बीमारी वापस शुरू हो गई है या कुछ ऐसी तकलीफें वापस शुरू हो गई है, तो हम उसे हैबिट नहीं मानते हैं। हम उसे दवाई का ठीक से कोर्स नहीं किए बगैर बीच में दवाई का कोर्स बंद करने की वजह से हुई तकलीफें मानते हैं। और तीसरी बात, मोटिवेशनल स्पीचेस या मोटिवेशनल वीडियोस, इन सब चीजें is not scientifically proven. ये सब चीजें का कोई depression के ऊपर असर नहीं है। सो इन नटशेल, depression के ट्रीटमेंट के लिए दवाइयां बेस्ट है, it is scientifically proven और it is highly effective. Second is psychotherapy. Cognitive behaviour therapy is scientifically proven और बाकी साइकोथेरेपी भी आप कर सकते हैं, लेकिन जैसा हमने बातचीत किया, साइकोथेरेपी में आपका मोटिवेशन और आपका इन्वॉल्वमेंट ही सबसे ज्यादा चाहिए। और साइकोथेरेपी में अगर आप एक्टिवली अपने विचार एवं अपने बिहेवियर को बदलने की कोशिश करेंगे तो साइकोथेरेपी में अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और तीसरा, मोटिवेशनल वीडियोस या मोटिवेशनल स्पीच ये इफेक्टिव नहीं है। ये कुछ समय के लिए आपको कुछ मोटिवेशन मिल सकता है, but it is not treatment of depression. दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आप अपने ओपिनियन भी नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए। दोस्तों, अगर आप मानसिक बीमारियों के बारे में डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो मेरी Gujarati book Mansik Svasthya ऑनलाइन खरीद सकते हैं। दोस्तों, मैंने एक Gujarati magazine शुरू किया है, उसका टाइटल है Mansik Svasthya and aapane।
इसमें हम लोग जो मरीज depression या अन्य मानसिक बीमारी से पीड़ित रह चुके हैं और आज उस बीमारी से ठीक हो चुके हैं, वो अपनी बीमारी के बारे में डिस्कस करते हैं कि ये तकलीफ कब शुरू हुई, शुरू शुरू में क्या हुआ था, फिर कैसे वो ठीक हुए। वो अपनी खुद की कहानी उसमें लिखते हैं। हम इस magazine में ये प्लेटफॉर्म बनाते हैं जिसमें हम मरीज की आइडेंटिटी रिवील ना हो उस तरह से उसकी कहानी को पब्लिश करते हैं। आप मैगजीन्स के फ्री ई बुक्स या फ्री पीडीएफ कॉपीज डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप doctor I J Ratnani dot com slash magazine से ये पीडीएफ कॉपीज डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप ब्लॉग पढ़ना चाहते हैं तो doctor I J Ratnani dot com blog पढ़ सकते हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइटम पर क्लिक कीजिए ताकि नया वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.